प्रिय भाइयों और बहनों, जैसे ही हम दिसंबर के पवित्र महीने में प्रवेश कर रहे हैं, हमारे दिल ईसा मसीह के अविश्वसनीय उपहार के लिए खुशी और कृतज्ञता से भर जाएँ, जिनके जन्म का जश्न हम इस मौसम में मनाते हैं। उत्सव की तैयारियों के बीच आइए हम क्रिसमस के सही अर्थ को न भूलें। यह ईश्वर के गहन प्रेम पर विचार करने का समय है, जिसने सभी के लिए आशा, शांति, आनंद और मोक्ष लाने के लिए अपने पुत्र को दुनिया में भेजा। जब हम प्रियजनों के साथ उपहारों का आदान प्रदान करते हैं, तो आइए हम सबसे महान उपहार को याद रखें, मसीह का उपहार, जिसकी हमारे जीवन में उपस्थिति हमें भीतर से बदल देती है। इस आगमन ऋतु के दौरान क्या हम जानबूझकर प्रार्थना, चिंतन और कृतज्ञता के लिए कुछ क्षण अलग रख सकते हैं? आइए हम अपने आगमन पुष्पांजलि पर आशा, शांति, खुशी और प्रेम की मोमबत्तियाँ जलाएँ, जो विश्व के प्रकाश के आने की प्रत्याशा का प्रतीक है। जैसे ही हम परिवार और दोस्तों के साथ इकट्ठा होते हैं, हमारे घर न केवल उत्सव की सजावट की गर्मी से, बल्कि प्यार और दयालुता की गर्मी से भी भर जाते हैं। हमारे कार्यों को ईसा की शिक्षाओं को प्रतिबिंबित करना चाहिए, जो हमें एक दूसरे से प्यार करने के लिए कहते हैं, जैसे उन्होंने हमसे प्यार किया है। मौसम की आपाधापी में आइए उन लोगों के प्रति सचेत रहें जो अकेलेपन, दुख या कठिनाई का अनुभव कर रहे हों। दयालुता का हाथ बढ़ाएँ, प्रोत्साहन का एक शब्द कहें और अपने आसपास के लोगों के साथ मसीह के प्रेम को साझा करें। यह दिसंबर आध्यात्मिक नवीनीकरण का समय हो, जो हमें ईश्वर के हृदय के करीब लाएगा। क्रिसमस का संदेश पूरे वर्ष हमारे जीवन में गूंजता रहे, जो हमें करुणा, विनम्रता और कृतज्ञता की गहरी भावना के साथ जीने के लिए प्रेरित करे। आपको एक धन्य और आनंदमय क्रिसमस सीजन की शुभकामनाएँ, जो उस शांति से भरा हो जो सभी के समझ से परे है, और वह प्यार जिसकी कोई सीमा नहीं है। मसीह के प्रेम में Spiritual Bytes की ओर से सभी को आशीर्वाद।